गुड मॉर्निंग क्लास यू के जी आज 27 तारिक है और आज मैं आप लोगों को बड़ी एकी मात्रा सब्द पढ़ाने जा रही हूँ सबसे पहले तो आप लोगों को मैं ये बता दू कि बड़ी एकी मात्रा जो है वो हमेशा वेंजन के दाहिनी तरफ याने के बगल में दूसरी तरफ बाद में लगाई जाती है और वो मात्रा जो है किसी भी वेंजन पर बगल में लगाई जाती है बाद में और छोटी एकी मात्रा वेंजन के पहले लगाई जाती है तो अब मैं आप लोग को बता दूँ कि कैसे पढ़ेंगे अगर को में बड़ीक मत्रा लगाते हैं तो को में बड़ीक मत्रा की खो में बड़ीक मत्रा की गो में बड़ीक मत्रा गी गो में बड़ीक मत्रा गी चो में बड़ीक मत्रा ची ऐसे देर तक आवाज निकालते हैं छोटी की आवाज जो है जल्दी निकलते हैं को में छोटी कि मत रखी खौमें छोटी कि मत रखी उसी तरह से बड़ी की आवाज देर तक निकलते हैं जैसे को में छोटी कि मत रखी को में बड़ी कि मत रखी खौमें बड़ी कि मत रखी अब मैं आप लोगों को ये पेज नंबर 16 पढ़ाने जा रही हूं इसमें जो सब लिखावा है उसको मैं पढ़ रही हूं और आप लोगों को समझा रही हूं इसी तरह से आप लोग पढ़ेंगे थेा के दूसे कैसे की नारी वर मैं पढ़ेंा आप लोगों को समझा रही है उसलित की कैसे आप लोगोंसते गोंसे टेज लागों मैं जो मैं जोल इलाय को लेगा आप लोगों सम्रुन की त्दीक क Ό मुझान पज्चा मैं बल्पाव इसमें भाव पर प्रती एसा सी तरह आ से नीचे से परकाव से टुंव यलो कलर के बॉक्स में उससे भी आप लोग पढ़ेंगे उसके नीचे पीले बॉक्स में उखावाई आप लोग उससे भी आप लोग पढ़ेंगे इस तरह सी आप लोग पूरी बुक में पेज नंबर 16 अच्छे से खूब पढ़िए और पढ़ करके बोल बोल कर पढ़ना सीखिए आगे दूसरा पेज नंबर 17 मैं कर पढ़ाओंगे और इसके आगे मैं आप लोगों को कौपी में काम करने के लिए बड़ी की मात्रा वाले और खाली जगह भरो भेज रही हूं इन दोनों को आप लोग अलग अलग पेज में आज का डेट डाल करके लिखिएगा ओके बाय थैंक यू